हम इस मूलभूट चीज के बारे में बात कर रहे हैं कि आने वाली पीडियों के लिए मिट्टी को जिन्दा रखना है क्योंकि मिट्टी हमारी संपत्ती नहीं है यह वो विरासत है जो हमने पिछली पीडियों से प्राप्त की है और हमें आने वाली पीडियों को वैसा ही सौप कीवल इस वजह से कि उन्होंने अलग तरीके की खेती को अपनाया। किसानों को बताने के बज़ाएं कि उन्हे क्या करना चाहिए, उन्हे क्या उप्योग मेलाना चाहिए और क्या नहीं। उन्हें कहिए कि आपके खेट की ये स्थिती होनी चाहिए, जिस भी तरीके से ये हो, अगर आप ऐसा करते हैं, तो हम आपको एक प्रोथसाहन देंगे, ये ज़्यादा विवहारिक होगा, और किसान इसे अपनाएंगे, क्योंकि जब मैं किसानों के पास जाता हूँ, तो हम ecology या पर्यवरन की बात नहीं करते हैं, हम केवल इस बारे में बात करते हैं, कि उसकी आर्थिक स्थिती को कैसे सुधारा जाएं, केवल यही तरीका है जो काम करेगा, और मैं पूछ रहा हूँ, कि हर एक सरकार अगर ऐसी घोशनाएं कर सके, अभी हम रोमेनिया में हैं, यहां लेकिन यहां भी एक मुद्दा है, यह आसानी से खेट में पता लगाया जा सकता है, इसके लिए लेबरेटरी में जाने की जरूरत नहीं है, तो अगर यह 3 प्रतिशत तक पहुचता है, तो उसे एक प्रोचसाहन दिया जाएगा, और यह एक बार जब 3 प्रतिशत तक पहु आगे बढ़ना चाहिए, ये दूसरे स्तर का प्रोच साहन है, तीसरे स्तर का प्रोच साहन है, मान लीजे कि आप तीन फीस्ती जैविक तत्व वाले खेत में सेब उगा रहे हैं, तो अब इसे बाजार में विशेश शेल्फ मिलेगा, अभी हम बाजार में ये व्यवसाइक सौफीस्ती नहीं जान सकता है, लेकिन इन जैविक तत्वों को मापना बहुत आसान है, तो अगर आप कहते हैं कि ये फसल तीन प्रतिशत जैविक तत्व से आती है, तो इतना विज्ञान है आपको बताने के लिए कि सूक्ष में पोशक तत्वों की गुणवत्ता और मात् में कितनी ज्यादा बढ़ोत्री होगी, अगर आप आखलन करें, इस एक्स्ट्रा पोशन के मिलने से आपके स्वास्थ के लिए फाइदे, और रोग निवारक स्वास्थे फाइदे क्या होंगे, श्रम दिनों के नुकसान के संदर्भ में देश को क्या फाइदे होंगे, और स्वास्थ सेवाओं पर ज्यादा खर्च नहीं करने के संदर्भ में क्या फाइदे होंगे, ये सभी चीज़ें, विज्ञान, आकड़ें पहले से ही आँए, हमें केवल ये तीन प्रतिशत वहां डालना है, माल लीजी अगर मैं अपने छे प्रतिशत जैविक तत्व वाले म मेरे खेट से फसल लेता हूँ, उसके अनुसार मेरे सेव को और सभी से अलग एक शेल्फ में रखा जाएगा, लेकिन इसकी कीमत ज्यादा होगी, लेकिन अंतर ये होगा कि पांच सेव खाने के जगए, अब आपको केवल ये सेव खाना ही काफी है, हाँ, मुझे लगता ही क मापने का जादा बुद्धि मत्ता पूर्ण तरीका है, क्योंकि हमें इसी की जरूरत है, हमें उन दक्ष निर्देशांकों की जरूरत है, जो खेती की गुणवत्ता के बारे में बता सके, उस देखभाल की गुणवत्ता भी, जो आप मिट्टी को और सामान्य वातावरण क को देते हैं, मुझे लगता है कि यह ऐसा है जो अपनाया जा सकता है